सेंधा नमक सेहत के लिए बहुत फायदेमंद माना जाता है। सेंधा नमक सफ़ेद और गुलाबी रंग का होता है और इसे सबसे शुद्ध नमक माना जाता है। इसी कारण ज़्यादातर लोग सेंधा नमक को व्रत में खाते हैं। सेंधा नमक को गुलाबी नमक, हिमालयन नमक, रॉक साल्ट, लाहौरी नमक या हेलाइड सोडियम क्लोराइड के नाम से जाना जाता है। सेंधा नमक में मिनरल्स, आयरन, जिंक और मैग्नीशियम जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं, जो सेहत के लिए काफ़ी फायदेमंद माने जाते हैं। सेंधा नमक के इस्तेमाल से त्वचा को स्वस्थ रखा जा सकता है। इतना ही नहीं, सेंधा नमक के सेवन से कब्ज और मोटापे को भी नियंत्रित किया जा सकता है। तो चलिए फिर आज की वीडियो में हम आपको सेंधा नमक खाने से मिलने वाले फायदे बताते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप सच्चे भारतीय हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। कई research के दौरान यह बात सामने आई है कि सेंधा नमक का सेवन बहुत कम लोग करते हैं, लेकिन सेंधा नमक का यह रूप सेहत के लिए बहुत फायदेमंद होता है। दरअसल सेंधा नमक में किसी भी तरह का केमिकल या अन्य तत्व नहीं होते हैं। इसमें कई तरह के खनिज तत्व प्राकृतिक रूप से मौजूद होते हैं। तो आइए जानते हैं कि अगर सामान्य नमक की जगह सेंधा नमक का सेवन किया जाए तो यह सेहत के लिए कैसे फायदेमंद होता है। नंबर वन, हृदय को दुरुस्त रखता है सेंधा नमक। आजकल बिगड़ती जीवन शैली को संतुलित करने और अच्छा खान पान का पालन करना जरूरी है, जिसके चलते कुछ घरेलू नुस्खे का रुख करना आवश्यक हो गया है और उन्हीं में से एक घरेलू नुस्खा है सेंधा नमक का सेवन। सेंधा नमक का सेवन करने से दिल की सुरक्षा आसानी से की जा सकती है। दरअसल यह नुस्खा दिल के दौरे, कोलेस्ट्रॉल, उच्च रक्तचाप और अन्य गंभीर बीमारियों से बचाव कर सकता है। इसीलिए अपने आहार में सेंधा नमक को जरूर शामिल करें। नंबर टू, सिर दर्द की समस्या से राहत दिलाता है सेंधा नमक। काम के दबाव और दिन भर की भागदौड़ के चलते ज्यादातर लोग शाम होते होते मानसिक तनाव के शिकार हो जाते हैं। इससे उन्हें सिर दर्द की समस्या हो जाती है। कई लोग अन्य कारणों से भी सिर दर्द से परेशान रहते हैं। सिर दर्द होने पर ज़्यादातर लोग दवाई लेते हैं, इसका शरीर पर बुरा प्रभाव पड़ता है। इसलिए जब भी सिर में दर्द हो तो नहाने के पानी में सेंधा नमक मिलाकर नहाएं, इससे आपको काफ़ी आराम मिल सकता है। नंबर थ्री, तनाव से बचने के लिए ऐसे करें सेंधा नमक का इस्तेमाल। आजकल बहुत से लोग तनाव में अपना जीवन व्यतीत कर रहे हैं। काम का बहुत अधिक दबाव या काम में असफलता और गलत दिनचर्या, जिसके कारण व्यक्ति अपने लिए समय नहीं निकाल पाता और तनाव का शिकार हो जाता है। इसी वजह से आज के समय में हर चौथा व्यक्ति तनाव या डिप्रेशन का शिकार है। हालांकि हफ्ते में दो से तीन बार गुनगुने पानी में दो कप सेंधा नमक डालकर नहाने से यह समस्या दूर हो सकती है। नंबर फोर, इंसुलिन उत्पादन और मधुमेह को नियंत्रित करने के लिए सेंधा नमक का इस तरह करें इस्तेमाल। डायबिटीज की समस्या से आजकल हर दूसरा व्यक्ति परेशान है, क्योंकि अगर जरा सी भी लापरवाही की जाए तो यह समस्या जानलेवा साबित हो सकती है। कई बार शरीर में मैग्नीशियम की कमी भी डायबिटीज का कारण हो सकती है। जिन लोगों को मधुमेह है उनके शरीर से मैग्नीशियम पेशाब के रास्ते बाहर निकल जाता है। इससे ऊतक इंसुलिन के प्रति असंवेदनशील हो जाते हैं। हालांकि सेंधा नमक के सेवन से इंसुलिन रेजिस्टेंस को कम किया जा सकता है। तो दोस्तों, ये थे सेंधा नमक से जुड़े स्वास्थ्य संबंधी लाभ। ये लाभ आपको कैसे लगे नीचे comment करके हमें जरूर बताना और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।